वेल्कम प्रेंड्स आप सभी का आपके अपने यूटीब चैनल पर हादिक स्वागत हैं प्रेंड्स इस्ट्रेशन के अंदल हम लोग तो डिफ्रेंशियल इक्वेशन में चैक्टर कर रहे थे फर्स्ट ऑर्डर बट नॉट आप फर्स्ट डिग्री उसका लेक्शेर नमबर 4 और सब्सक्राइब कर रहें तो विद्रेंशियल इक्वेशन सॉलिबर 4P सबसक्राइब के अंदर कर रहें इससे पहले डिफ्रेंशियल इक्वेश्चन में मैंने कौन साथ चैप्टर कर वाए था पर्स्ट जीग्री यह नॉट नहीं था अभी नॉट वाला इंक्ल्यूद गया उसमें लोगों ने एक्जाट डिपेशेल एक्वेशन नौन इक्वेशन पड़ी ती इस अब आपको कीजिएगा और एक च्छोटा question करें तो भो भी बन सकता और इसको बड़े section के अंदर भी डाल गे दे सकते हैं है तो करने डिसकस करते है क्लैरो की समीकन है क्या तो फॉर्स्ट व पॉल स्मीकन यह जो इक टाइप की equation है ना y equals to px plus f of P Co this special type की equation को ही क्या का हुआ है क्योंकि एक्वेशन का सॉलूशन दिया हम पहले तो इसका डेरिवेशन कर रहे हैं उसके बाद इसको एक एक लाइन के अंदर यह आंसर देना है देखेगा कैसे यहाँ पर अगर f of p कुछ भी function of p हो सकता है यह एक्वेशन आपको सॉलूब फार किसके लग रही है हम लोग कर चुके एकस कर चुके य सिंपड़ी वाइपल टू के पॉर्मेट में तो यह तो मैं किया करता हूं प्लेशन इसको रहता हूं इक्वेशन नंबर वन डिफ्रेंशियेट करते हैं जब भी य के रैसपट में प्लेशेट इस डिफ्र अब दोनों तो रख पी यह तो पी से भीगर तो फ्रेंट्स दॉने बाइच्ट तो फ्रेंट्स इभी बाइच्ट इंटर, x फ्लस f देश बी, इकोस चु झू जिरो. अब जैसा कि France मेरे क्या काता, दो फेक्टर बनते हैं, पहला फेक्टर यह रहा, दूसरा फेक्टर यह रहा. एक फेक्टर में, dp by dx होता है, दूसरे में नहीं होता है, जिसमें नहीं होता है, उस ट्रॉम को क्या कर देते हैं, डिसकार्ड कर देते हैं, छोड़ देते हैं, तो घ्रना किसको है, DP by DX को, इसको solve करते हैं, यह DX भी इजर गया 0 में, दोने तरफ integrate किया, तो DP का integral P और यह integral constant आजाएगा C, और फैंस यह जो P की value आती है, अमें किसमा पूट करना होती है नंबर वन तो क्या था दा चाहिए यह हो जाएगा यह हमारा बस्तों का फाइनल आंसर होता है तो देखो जब आध कर देखो क्वेशन के अंदर आपके question पूर सकता है अगर आपके question section A में आता है तो तो आप उसको सीधा लिखेंगे जैसे मैं question ले दा हूँ one by one अब first of all question number two लेते हैं जैसे question number two में देखे friends y equals to क्या है px plus log of p यह किस format में इसके दो method बता रहा हूँ पहले उसके बाद हम लोग सब्सक्राइब में करेंगे अगर यह question दो मार्स में आ जाता है तो क्या लिखेंगे since this equation is in Clarenor's form अब यह क्लार's form में क्यों है friends y equal to px ज्यान रखिए px ही होना चाहिए साथ में ऐसा नहीं और x 3 px नहीं only px प्लस यहां जो होता है ना only function of p होना चाहिए ना तो x नहीं y तो यहां पर इस case में इसका solution क्या हो जाएगा y equals to cx plus log c मतलब जाँ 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 पी है वहाँ वहाँ क्या फुट कर दो सी पुट कर दो यह answer हो गया यह answer किस form में लिखेंगे friends अगर यह question 2 marks का आजाता है section a के अंदर अगर इसी question को आप लोगों से पूछ ले section b के अंदर यानि जो बड़े मास्वाल equation है उसमें तो क्या करेंगे यह तो हुआ method first अगर बड़े question में पूछ ले तो आप लोगों को complete इसको denial करके बताना पड़ेगा कैसे जैसे अभी किया दस y equals to px plus log p है तो यह equation क्या होई इसको दिया equation 1 differentiate with respect of x तो dy by dx क्या होगा यह dy by dx is equals to p as it is x का 1 plus x as it is p का dp by dx plus log p क्या होगा 1 by p और फिर पी का क्या होगा dp by dx अब friends dy by dx किसके equal होता है p is equals to p plus इन दौना message dp by dx को क्या ले देता हूं common अंदर क्या बचेगा x plus 1 by p अफ्रेंट दौना तरफ p से p गया dp by dx x into x plus 1 by p is equals to 0 दो factor बन रहें एक में dp by dx एक में नहीं है जिसमें नहीं है उसको क्या कर देते हैं discard कर देते हैं लिखेंगे आप लोग we discard the term यह तो बचा क्या dp by dx equals to 0 dp is equals to 0 both side integrate p equals to c आया PC इसको किसमें पुट करना है पुट इन इक्वेशन नंबर 1 इक्वेशन वन क्या थी हम लोगों के y equals to p x plus log p तो यह किता हो जाएगा y equals to c x plus log c यह इस question का प्रेंट्स देने वाला है answer ओके तो फ्रेंट्स दो टाइप पता है मैंने एक अगर आपको एक question short form में पूछे तो और दूसरा detail form में पूछे तो ओके अब मैं लेता हूं इसका question number one question number one का answer क्या होगा फ्रेंट्स यहीं लिख देते हैं since this is in clearance form therefore answer is y equals to c x plus a by c अब जो standard form में नहों और आप लोग उसको standard form में convert कर रहे हैं तो यह पूरा detail method करने की जुरूत नहीं है अगर five marks में आता है तो भी आप उसको क्या करोगे लेट्स form में convert करोगे convert करके उसका answer लिखो पे तो तीन चाहरे स्टेफ हो जाए तो five marks के लिए enough है तो first of all friends question number three लेता हूं लेक्स पेज़ पे अब देखे फ्रेंट्स यह एक बार की देखने से डायक ट्लेरट्स form में नहीं है तो convert करके देखते हैं लेको minus का PY उदर जाएगा किसका हो जाएगा प्लस का PY हो जाएगा यह xp square plus 2 अब friends इदर y रहता है पी को इदर देख दो xp square upon p यहाँ पे भी और यहाँ पे भी y equals to 1p तो cut हो गया पी x plus 2 by P अब क्या लिखेंगे वही रामा है तो फाइप लाइंग लिख दिये तो है नफ है बड़ा क्वेशन होता है तो इसको आप डिर्टी लिख सकते हैं इसको सॉल खरना के आगे जरूरत नहीं है और शॉल कर भी सकते हैं कि एन नाइस्ट लेता हुद को से नंबर 4 लोग means that e की पावर में चला जाता है तो यह क्या होगा e की पावर p px minus y minus का y इदर ले ओ प्लस y और यह जो प्लस का e की पावर px को इदर ले जाओ minus again क्या रहा है लिखेंगे since this is in clever's form therefore solution is y equals to cx minus e h power c okay question number 4 complete next रहता है question number 5 इसको यह ही कर देता है tan इदर गया tan inverse p is equals to px minus y minus का y इदर tan inverse p इदर उस पाविशन क्या होगा y equals to cx minus tan inverse c क्योंकि यह किस फॉर्म में clear form में okay question number 6 लेते हैं यह भी देखे फ्रेंट्स easy question y minus px यह जो multiply का p minus 1 नहीं की तरह लेगा इदर divide में minus का px उदर बेज दीजिए plus का px plus p upon p minus 1 तो since this is in clear form therefore solution is solution क्या होगा y equals to cx plus c upon c minus 1 ओके और लेते हैं question number 7 question number 7 में देखे फ्रेंट्स यह भी easy y minus px का और स्क्वेर हैं इदर आएगा a square one plus p square p square फिर square जैसे ही अटेगा इदर plus minus a under root के अंदर one plus p square minus का px उदर बेजिए प्लस का px नाव फ्रेंड्स सेंस्ट इस इंग्लेरोट्स फॉर्म देफोर solution is y equals to cx plus minus a square root of one plus c square ओके next question लेते हैं friends question number 8 तो friends इन questions के आप जितनी practice करोगे ना तब ही मौलूम चलेगा कि question किस method से होना है तो practice के practice किये जाएगा questions आपको काफी easy लगेंगे अब प्रेंड्स एक किसी भी एंगल से आपको क्लैड्स फॉर्म में नहीं निज़रादा होगा बट एक बार practice कर लोगे तो मालम चले जाएगा कि यह differential equation क्लैड्स फॉर्म में convert करने की है देखेगा कैसे करते हैं सबसे पहला format इसको इदन लेके आता हो है साइन पी एक साइन पे वाए माइनस साइन वाए है इस इकोस टू पी ओके अब फॉर्म्वा आप लोग पड़ते हैं जाने से देखेगा साइन एकस पॉर्म्वाइम बाइनस पॉर्स साइन वाइं होता है साइन एकस माइनस वाइक होता है यह एकस की जगा क्रेंटिटेश्च क्या चलता है फी एकस वाई की जगा ऑइले तो यह किसका फॉम्ले बन रहा है निक्मायट यह पॉस्च की नहीं होना अब ईदर ले जाओगे P P X minus Y minus य इधर जाए गार विधा प्लस का सब्सका सब्सक्राइब किसल्द का मीनष के फ्रैंड य इकोज तो P X plus F of P function of PA. Since this is in clear form, since this is in clear form, therefore solution is therefore solution क्या होगा y equals to cx minus sin inverse c अब लेते हैं friends question number 9 8 हो चुका question number 9 कि यह बड़ा टेक्निकल कोश्चन है तो इसमें काफी कुछ आपको मैनज करके इसको कंप्लिट करना पड़ेगा सब्सक्राइब करेंगे जितने इन कोश्चन पर प्रेक्टिस करेंगे उतना ही क्या होगा और आप लोगों को पड़ाक से क्वेशन देखते ही मालूम चल जाएगा कि इस मेंटर से होना है इस क्वेशन को देखें यहां पी देखोगे या कॉंस्टेंट देखोगे जैसे आप लोगे देखेंगे सॉलिबल फॉर एक्स पी के लिए एपलाई करने जाओंगे और फिर आगे अगर श्रीगराचार यह फॉम्ला जब एपलाई करोगे प्रफेक्ट स्क्वेर नहीं बनेगा तो वहां तक जाओ प्रफेक्ट सब्सक्राइब नहीं होगा ऐसे ही क्वेशन को चला कर देता है ताकि बच्छा कंफ्यूज हो ओके तो करते क्या है देखें इसमें सबसे पहली बात यह बता दो एक्स पी स्क्वेर यह जो माइनस का इसको राइट साइड में बेजू किसका हो जाएगा प्लस क यहां से देखो क्या कॉमण आरा है तो यहां बंड यहां से लाइनस का वाइट रिदर क्या प्लमाइनस वाई नाओ प्लस मुल्टीप्लाइगा है इदर राइगा किसमन चला जाएगा एगा डिवाइड में यह पी एक्स माइनस वाई minus का y उदर बेजिए plus y is equals to plus की quantity इदर बेजिए minus के format में तो friends अगर आप लोग clearly देखे y equals to px ये function of kya है p तो since this is in clear-out form therefore solution is solution क्या होगा y equals to cx minus a c square upon c plus one ओके लेते हैं इस्टेशन का साइज लास्ट क्वेश्चन है question number 10 तो अप्रेंट जैसा कि इसमें पीपी वाला पॉर्डमिट है नहीं तो आप लोगों को मैंने जब एक्ससाइज स्टार्ड की थी जप्टर स्टार्ड किया था तब क्या बदैता है जो dy by dx है वो तो किसके इकल होता है p के और जो dx by dy होता है वो क्या होता है one upon p के तो friends सबसे पहले मैं उसको इस format में put up करता हूँ y square plus x square p square minus 2xyp is equals to 4 dx by dy है क्या लिख सकते है one by p का whole square offensive of four upon p square क्या मैं इन तीन चीजों को combine करके लिख सकता हूँ y minus px का whole square a square plus b square minus 2ab हो रहा है square हटता है तो क्या आएगा plus minus 2 का square root 4 का square root 2p square का p y minus px अगला format minus का px इगा plus का अब क्या लिखेंगे this is in cloud form therefore solution is solution क्या होगा y equals to cx plus 2yc okay friends तो यहाँ कर आपके यह equation हो जाता है complete इसका answer y equals to cx plus 2yc so friends if you enjoy this video then please don't forget to subscribe this channel and please share this video into your friend groups thank you bye bye मिलते है नेक्स्ट वीडियो के अंदर जिसमें अबलोग करेंगे equations reduce is equal to class form thanks for watching